आप सब का बहुत बहुत स्वागत है तो भाई लोग आज इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि अगर जो आपके मोबाइल में कभी भी प्ले स्टोर जहें चलना बंद कर देता है चाहे उसका डाटा किलियर कर देतो हो कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है जैसे मैं आ इसा बढ़वा रिट्राइगर आपका लेता है तो आज जो इस वीडियो को देते रहे हैं यहीं आपका मैं स्लूशन बताने वाला हूं कैसे आप इन्हें सॉल्व कर सकते हो जैसे मैं प्ले स्टोर का डाटा भी रीज कर देता हूं फिर भी जो है यह ठीक नहीं होता है तो इसे जो है कि आपको सॉल्व करने के लिए आपको अपना जो है फाइल मेनेजर में जाना है येस फाइल एक्स्प्लोरर अपना नॉर्मल फाइल मेनेजर में बिल्कुल भी नहीं जाना है आपको जैसे यह मेरा जो है रूट एक्स्प्लोरर जो है यह है तो यहाँ पर जो आ एक folder नम का बना होगा एक folder तो आपको वहाँ पर जाना है जैसे system में जाते हैं यह रहा यह system है और यहाँ पर आपको एक etc नम का एक odd folder मिलेगा तो भाई नॉर्मली आपको यहाँ पर जाना है और etc वाले folder में और यहाँ पर आपको एक बहुत आरी file मिलेगी आपको host नम का एक फाइल सर्च करना है अगर आपका host नम से आपको कोई file मिलता है तो यही आपका region है जिसे की play store आपका नहीं चल रहा था है यह जो एक play service को ब्लोक कर दिता है तो इस host को आप long press करके आप delete कर दो तो उसके बाद आपका play store जह है चलना start हो जाएगा तो यहां पर देखते हो मैंने इसे delete कर दिया तो आप बैक करते हैं और आप play store को open करते हैं तो भाई यहां पर आप अभी मैं play store क open करता हूं तो यह आप देखते हो यह जो है चलना start हो जुका है play store तो इस तरह से अगर आप किसी और को इस problem में देखते हो तो उसके साथ यह video share कर दो और इस video को like करना बिलकुल नहीं भूलेगा तो भाई ऐसे और भी कोई आपका problem हो तो comment करो मैं आपका उस video बना का आपको मैं उस problem का solution आपको बता दूंगा तो या भाई thanks for watching, bye bye do subscribe and share तो दोस्तों चैनल को subscribe करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ आपको bell icon आएगा तो उस पर क्लिक करने उसे जो है कि आपको जब भी video upload करूँगा तो आपको जल्द से जल्द आपको जाएगा तो यहाँ पर like बोड़न पर क्लिक करने और यहाँ पर share कर सकते हैं अगर आपको जादा चल्द